आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि नवजाच शिशू का मसाज कैसे किया जाए चले देखिए आप मसाज करने के रिए नारियल तेल बदाम तेल या ओलिव ओल का इस्तमाल कर सकते हैं सबसे अच्छा नारियल तेल जो कोई भी सीजन में इस्तमाल किया जा सकता है अभी मैं नारियल तेल का इस्तमाल करने वाली हूँ अब हम बच्चे का मसाज करने का तरीका देखेंगी पहले कोकोनेट ओयल थोड़ा हाथ में लगाए और बच्चे के सिर्व से मसाज करना चालू करें फिर गाल पर सर्कुलर मोशन में मसाज करें फिर नाक के नीचे और ठोड़ी याने चिन पर मसाज करेंगी यह चिशु की हद्डिया बहुत ही नाजुक होती है, इसके लिए सही दिशा और आकार में बनने के लिए खास करके नाग का मसाज किया जाए, आप बच्चे के कान और गले का मसाज करेंगे इसलिए बच्चे की मॉलिश रोज की जाए, बच्चे की तवचा बहुत ही नाजुक होती है और उसको पोशन की जुर्रत होती है, वो पोशन आरियल तेल से मिलता है आप अगर थंडे बातावन या मौसम में नहीं रहते तो आप मसाज करते समय, ओल के एक या दो ज्रॉप्स शिशु के कान में डाल सकते हैं, इससे बच्चे के कान साफ रहने में मदद मिलेगी अब हम बच्चे के चेस्ट का मसाज करेंगी, पाथ से दस बार या फिर पॉन भीतर जाने तक हलके हाथ से मसाज करेंगी अब हम बच्चे के हाथों का मसाज करेंगी मसाज करते बग हाथ के तलवे से कांधे तक उल्टी दिशा में मसाज करेंगी, बटम अब डिरेक्शन में दस से बार आ बार या फिर और भीतर जाने तक हलके हाथ से मसाज करेंगी बच्चे के पेर का मसाज भी उसी तरीके से करेंगे जिस तरीके से बच्चे के हाथ का मसाज किया था गोटो अब डिरेक्शन में पेर के तलवो और उंग्योग का भी हलके हाथ से मसाज करेंगे 10 से 12 बार या फिर तेल भीतर जाने तक हलके हाथ से मसाज करेंगे शुरुवात में जब आप बच्चे का मसाज करना चलू करते हैं तो बच्चे रोते हैं उनको धीरे-दीरे मसाज की आदत होती है फिर उनको मसाज करवाने ना अच्छा लगता है अगर बच्चा बहुत ही रो रहा है तो आप उसके लिए गाना गाए अगर आप गायक नहीं हो तो भी गायक क्यों कि जब बच्चे आपकी आवाज सुनते हैं तो इनको अच्छा लगता है या फिर आप बच्चे के लिए अच्छा गाना लगा सकते हैं या मेजिटेशन म्यूजिक लगा इससे बच्चा दीरे-दीरे शान्त होगा और उसका रोना रुख जाएगा मस स्ट्रेच एक्ससाइज करेंगे एक दो तीन चार अब ग्रिस क्रोस तरीके से एक दो तीन चार पाट छे साथ आथ नो दस अब बच्चे के पेर का एक्ससाइज करेंगे अगर बच्चा एक्ससाइज करते वक्त अनकंफरेबल हो तो एक्ससाइज मत कीजिए एक या दो बार कोशिश करके फिर छोड़ कीजिए ज्यादा रबाव डालके एक्ससाइज ना करें अब पेर को उठा कर पेप पे थोड़ा दबाव देंगे इससे बच्चे को गया स्पास करने के लिए मदब मिलेगी चार से पाच बार ये प्रकार आप कर सकते हैं अब बच्चे की पीट का मसाज करने के लिए उसे पेट पर लेटाए परमें हम सिर्की मालिश करेंगी बच्चे का सर बहुत ही नाजुक होता है कभी-कभी डिलिवरी के वक्ट बच्चा बाहर आते वक्ट सिर्क आकार थोड़ा बतल जाता है या फिर बच्चा जादा वक्ट पीट के बलस होता है इस वजह से भी इसलिए बच्चे का सिर्क सही आकार में और तरीके से बड़ा हुने के लिए उसके सिर का मसाज करना जरूरी है सिर्क पर गोल-गोल तरीके से हाथ खुमाए और मसाज करें और हम बच्चे की पीट का मसाज करेंगे हमेशा की तरह बटल अप डिरेक्शन में 10 से 12 बार या फिर तेम पीतर जाने तक हलके हाथ से मसाज करें मसाज होने के बाद फिर आप जेनेटिकल एरिया का हलके हाथ से टॉप डॉप डॉप डिरेक्शन में 10 से 12 बार मसाज करें मसाज करने के बाद 5-10 मिनिट में बच्चे को गुंगुने पानी से नहला दिजे नहला देवर साबन के जगाहा नाच्रल सोप याने बेसं की पेस्ट का इस्तमाल करें बेसं की पेस्ट बनाने के लिए 2 चमच बेसं और 1 चमच हल्दी को लिक्स करके पेस्ट बनाए और इस पेस्ट से बच्चे को नहला है बेसं के पेस्ट से बच्चे के एकस्ट याने ज़्यादा बाल निकल जाने में मदब होगी हल्दी एक नाच्रल स्किन के है इसलिए इस्तमाल करना फायदेवन होगा आपको ये वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हाँ सब्सक्राब जबन कीजिए सब्सक्रिप्शन फ्री है अब आपसे इजाज़त लोगी मिटले है मैच स्जूडियो में